तुम लंगड़े हो गए थे, तुम कोढ़ी हो गए थे, हैं? शर्म नहीं आती है ये बात कहते हुए कि समाज को हिस्सा अधिकार मैं दिलाऊंगा? तुम असल के औलाद हो, हम तो कह रहा हूं कि तुम नकली औलाद हो। देर हो सकता है <laughs> लेकिन वो
इस वक्त जनपद मऊ में है और हाल ही में जो सुभाषपा पार्टी को लेकर जो खबरें आई है, जो सुभाषपा पार्टी का चुनाव चिन्ह जो बदल दिया गया है, जो Omprakash Rajbhar सुभाषपा पार्टी के जो राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं, जो उनको इस बार जो है अब छड़ी के जगह पे उनका चुनाव चिन्ह जो Symbol अब चाबी उनके हाथ में आ गया है। अब देखा जाए कि अब चाबी से क्या करेंगे और समाज को लेकर क्या समाज जो छड़ी का जो एक पहचान था आज चाबी हाथ में आ गया और राजभर समाज के लिए कितना ये चाबी उनको हक हिस्सा दिलाने में कायम होगा। बात करेंगे उन्हीं के जो है पार्टी से कभी ताल्लुक रखने वाले, उनके साथ चलने वाले, 20 साल तक का सफर दिए महेन्द्र राजभर जी हमारे साथ हैं, उनसे ही बात करते हैं। स्वागत है।
बहुत बहुत धन्यवाद।
आज बहुत खुशी की बात है कि जिस पार्टी में आप लोगों ने शुरुआत की, सफरनामा भी रहा, बहुत बढ़िया से संघर्ष भी चला, लेकिन उस पार्टी का आज Symbol बदल गया।
हम लोग तो खुश हमेशा हमेशा ही रहते हैं और Symbol बदल करके समाज का विकास नहीं हो सकता। समाज का विकास, नौजवानों का विकास, बेरोजगारों का विकास तब हो सकता है जब उस दिशा में नेता काम करे, तब विकास हो सकता है। रहा सवाल जो आप Symbol बदलने की बात कह रहे हैं, ग्यारह बरिस पहले जब देश का चुनाव हुआ था, देश के चुनाव में भारतीय जनता पार्टी के समस्त नेताओं ने कहा कि भाई हमको सरकार में पहुंचाइए, हम हर साल दो करोड़ लोगों को रोजगार देने का काम करूंगा, नौजवानों को रोजगार देने का काम करूंगा। और भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनी और सरकार लगभग दस बरिस चली, और लगभग का दस बरिस चली। दसवां बरस लास्ट में चुनाव हुआ, उसका परिणाम केवल नाम बदलने से उसका परिणाम लोगों ने उनको दिया। आज भारतीय जनता पार्टी की सरकार आज भी देश में है, कमजोर सरकार है।
अच्छा ये बताइए, क्या ऐसा दिख रहा है जो आप लोगों ने संघर्ष किया और एक लोकसभा चुनाव की बात किया जाए या उससे अगर और पीछा अगर हम लोग चलकर अगर बात करें उपचुनाव को लेकर, वहां भी बहुत दावे ठोके गए Omprakash Rajbhar के तरफ से, लेकिन वो भी विफल हो गए और लोकसभा चुनाव में अपने बेटे को उतारे, उस समय भी विफल हो गए। तो कहीं ना कहीं छड़ी उनका साथ नहीं दिया और ये भी कहा जा रहा है कि छड़ी की वजह से जो छड़ी और हॉकी एक तरफ जो एक ही समान दिखता है, उसको लेकर जो Symbol बदलने की जो बातें आई है सामने, आप लोग को क्या लगता है कि उनका Symbol बदलना इस समय राजभर के लिए क्या माना जाए?
देखिए, मैं बतावें आपको, आज के तीस बरिस पहले किसी भी बुजुर्ग व्यक्ति से, गांव के रहने वाले व्यक्ति से पूछेंगे कि आपके ज़माने में एक से किस चीज़ पर पढ़ाई होती थी, तो वो बताएगा कि हम लोग पटरी पर पढ़ करके आए हैं।
जी।
पटरी पर पढ़ने के बाद अगर गलत शब्द लिख दिया जाता था, मिटा करके पोचारा जाता था, पोचर करके फिर लिखने के बाद भोथरा जाता था। पूछ लीजिएगा, हम प्रैक्टिकली बात आपको कह रहा हूं, आप किसी बुजुर्ग से पूछेंगे वो आपको बताएगा।
जी।
जिनकी बात आप कर रहे हैं वो चाहे जो भी बदलना चाहें बदलने, उनकी नीयत ठीक नहीं है।
हाँ।
जिसकी नीयत ठीक नहीं है वो Symbol बदल दे, पार्टी बदल दे, अपना झंडा बदल दे, उससे क्या होगा भाई?
हम्म।
उससे क्या हो सकता है? अरे बदलना हो तो, धोना हो तो अपने विचार को धो। तुम तो इतने बड़े गंदा हो, इस जन इस जिंदगी में तो तुम अपने कैरेक्टर कैरेक्टर को धो ही नहीं सकते हो। अब Symbol बदल करके चाहते हो धोना, हाँ? इतना शर्म होती, इतना लाज होता, वो तो बेहया है।
हम्म।
शर्म होता तब बाईस में गठबंधन हुआ था और गठबंधन में सत्रह सीट मिला था, क्यों नहीं अपने विचार को धो करके अपने कार्यकर्ताओं को लड़ाए? का दिक्कत था, का तकलीफ था, परेशानी थी? हाँ? जो आकर के आप लोगों के चैनल पर सफाई दे रहे हो कि हमको तीन सीट मिली थी, शर्म नहीं आ रही है तीन सीट कहते हुए? अगर तीन सीट मिला था तो अपने बात को याद रखना, तुम जिस गठबंधन में हो सत्ताईस का इंतजार करो, वो भी पार्टी तो तीन सीट ना देगी या बढ़ाएगी तो चार सीट देगी।
हम्म।
इनका अंत होना तय हो गया है। ये
अब तो चाबी पकड़ लिए हैं और चाबी कहीं ना कहीं उनके तकदीर में शायद कुछ बदलाव लाने की जो बातें चल रही है कि अब छड़ी सहारा नहीं हुई तो चाबी ले लिया जाए और चाबी से तिजोरी खोलने का काम
नहीं, दस बरिस के सरकार का बदलाव
हम्म।
इस चुनाव में, चौबीस के चुनाव में जनता ने बताया है ना, हाँ? कि जुमलाबाजी करके केवल वोट लोगे, हाँ? वोट लेकर के खाली बस हम लोगों को सरकार का लालीपाप दिखाओगे, हाँ? जनता ने बताया कि नहीं बताया? देखे ना आप, आज बहुमत की सरकार देश की नहीं है, ठीक है सरकार में है, अच्छी बात है, हाँ?
बिल्कुल।
उसका खामियाजा भुगतने के लिए मिला ना। कहीं रेलवे स्टेशन बदल देना।
अब तो कह, अब अब तो कह अब तो कह रहे हैं कि सत्ताईस में जो लोकसभा चुनाव का जो करारा हार जो झटका लगा, करेंगे सत्ताईस में पूरा बीजेपी को मजबूती दिलाएंगे और सत्ताईस में विरोधी को बिल्कुल सफाई कर
नहीं नहीं, वो तो विरोधी को सफाया कर ही देंगे, उनके पास तो वो कुवत ताकत है ही है कि विरोधी को सफाया कर देंगे।
हम्म।
जब अपने
अब मंत्री पंचायती राज मिल गया है तो मजबूती तो है ना।
जब अपने व्यक्ति स्वतः जीत ही नहीं सकता है तो क्या बोलेगा भाई?
हम कह रहे हैं कि एक लोमड़ी थी, अंगूर उससे नहीं मिल पा रहा था तो कह रही थी खट्टा है, हाँ?
हम्म।
अपने तो जीत ही नहीं पा रहे हो, हाँ? चले हो ठेकेदारी लिए हो, सरकार बनाने की ठेका आप लिए हो, हाँ? आप, मैं आपको बताया ना, आप जिनकी बात कह रहे हैं कि वो अपना Symbol बदल दिए, वो चाहे जो भी कुछ बदल दें, मैं कह रहा हूं देख लीजिएगा, आप देख लीजिएगा 27 में पहली बात अगर एनडीए गठबंधन में रह गए तो 4 सीट से 3 सीट से 4 सीट मिल सकता है, इससे अधिक इनको सीट भी नहीं मिल सकती है।
हम्म।
दूसरी बात, ये जहां पाएंगे, जहां जहां पाएंगे हर सीट को हारेंगे, हर सीट को हारेंगे।
हम्म। अच्छा,
ये मैं 100% दावे के साथ इस बात को आपसे कह रहा हूं।
अच्छा, इतना बड़ा दावा कि ये जीत नहीं सकते हैं, मतलब घोसी में जो ये अपने बेटे को उतारे वहां भी करारा हार, और आगामी अब 27 में भी ये हारेंगे पूरा 100%।
असल बात नीयत ठीक नहीं ना है। जिस व्यक्ति के नीयत में समाज के प्रति गंदा भरा हो, समाज के नौजवानों के प्रति गंदा भरा हो, बताइए उसका कहां से कल्याण हो सकता है। समाज के आशीर्वाद से यहां से लेकर के लखनऊ वो व्यक्ति पहुंचा था, जमीन से उठा करके उस व्यक्ति को समाज ने लखनऊ तक पहुंचाया। आज जो लखनऊ पहुंचा, पहुंच गया वो समाज को जीभ गिराने का काम करेगा और समाज माफ कर दे, ये संभव नहीं है। उसका खामियाजा देर हो सकता है <laughs> लेकिन भुगतना पड़ेगा।
अच्छा, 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 आ, क्या कहेंगे आप कि जो छड़ी आ, पहले से पार्टी में एक राजभर की पहचान रही, क्या लगा पहले कभी विचार आया कि ये छड़ी कभी भविष्य में बदल सकती है, ये Symbol को बदला जा सकता है? जो अचानक इस तरह से बदलने की जो बात आई है, क्या ये राजभर समाज के लिए जो एक छड़ी पहचान थी, अब छड़ी को बदल देना क्या लग रहा है?
देखिए, छड़ी पहचान समाज से हुआ है, Omprakash Rajbhar से नहीं हुआ है।
जी।
समाज छड़ी का डंडा पकड़ा, मतलब झंडा का डंडा पकड़ा, समाज ने पहचान दिलाया, समाज ने Omprakash Rajbhar को पहुंचाया लखनऊ।
जी।
आज जो Omprakash Rajbhar कहते हैं कि अपने बूते में गया हूं लखनऊ, हाँ, समाज ने पहुंचाया है।
वही समाज जो छड़ी का पहचान दिलाया और छड़ी से राजभर जो पहचान में आए, आज उसी पहचान को वो बदल दिए।
देखिए, हम आपको बताएं, आप चाहे जितना भी कोशिश करो, चाहे जितना भी प्रयास करो, जब हवा निकल जाती है ना, तब फिर हवा भरने में, फिर जोश चढ़ाने में, जो आपके प्रति लोगों का मतलब लगाव खत्म हुआ है, जो आपसे लोगों का लगाव खत्म हुआ है, अब उसको आप नहीं बढ़ा सकते।
जी।
चाहे चेहरा बदल लो, चाहे आप खुद को बदल जाओ, उससे आप नहीं जोश ला सकते।
यानी कि जी, जी। यानी कि जो छड़ी से जो पहचान रही वो पहचान अब नहीं रह पाएगी।
देखिए, छड़ी का प्रचार हम नेताओं ने किया था, अब बड़े पैमाने पर हम लोगों ने किया था, अब बड़े पैमाने पर प्रचार करके हम लोगों ने छड़ी का एहसास कराया था।
जी।
उनको ये लगता है कि छड़ी हमारे लिए शुभ नहीं है, वो छड़िए से जीते थे पिछली बार, और उसके पीछे बार भी छड़िए से जीते थे।
जी। अच्छा। हाँ।
हैं? आप बताइए, गलत करोगे परिणाम नहीं मिलेगा। लोग कहते हैं कि अरे वहां जाने के बाद मिलेगा, हम जो कर रहा हूं वहां जाने के बाद यही मिलेगा, यही मिलेगा। दो दो बार, तीन तीन बार मिला है। आप थर्मामीटर लेकर के चलते हो ना, अपने बार थर्मामीटर लगाना, सत्ताईस में लगाना थर्मामीटर, औकात समझ में आ जाएगी तुम्हारी कि तुम्हारी क्या औकात है। जो चैलेंज कर रहे हो तुम्हारी क्या औकात है। और Symbol बदल करके समाज को हिस्सा दो, दे लोगे? हाँ, तुम असल के औलाद हो, हम तो कह रहा हूं कि तुम नकली औलाद हो, तुम कहते हो कि मैं असली औलाद हूं। हाँ, मिला था तो सत्रह सीट, क्यों नहीं राजभर के बेटा को दे दी? जब तुमको देना था, समाज के नौजवानों को जब तुमको हिस्सा देना था, तो तुम्हारा आंख फूट गया था, तुम अंधे हो गए थे, तुम लूले हो गए थे, तुम लंगड़े हो गए थे, तुम कोढ़ी हो गए थे। हाँ? शर्म नहीं आती है ये बात कहते हुए कि समाज को हिस्सा अधिकार मैं दिलाऊंगा? हाँ? कहां से दिलाओगे जी? आज तो बैसाखी पर न हो तुम, आज तो तुम बैसाखी पर हो, बैसाखी पर होते हुए आज तुम राय दे रहे हो कि हिस्सा मैं दिलाऊंगा। जब तुमको देना था बेईमान तो क्यों नहीं दिए? जब सत्रह में तुम्हें देना था तो क्यों नहीं दिए? कौन सा स्वार्थ था, कौन सा लालच था? बेचते समय समझ में बात नहीं आई कि मैं बेच रहा हूं, मैं सौदा करने जा रहा हूं। सौदा की तो तकलीफ नहीं हुआ। अंतिम में चोर को चाबी मिलती है ताला खोलने के लिए।
जी। अच्छा।
चोर आदमी है,
Omprakash Rajbhar.
एकदम शुद्ध रूप से आप जान लीजिए।
आज महेंद्र राजभर के अंदर वो आज भी जो है ज्वाला भड़क रही है कि आज Omprakash Rajbhar को लेकर जो 27 की बातें, जो पिछले बार कई बार इन्होंने बयान दिए कि 27 में खर्चाली ठोके हैं, 27 में पता चल जाएगा, तो कहीं ना कहीं आज भी इनके अंदर उस तरह से ज्वाला भड़क रही है और 27 में वो करारा फिर झटका लगने वाला है Omprakash Rajbhar को। और जो ये बातें आ रही है कि Omprakash Rajbhar अब छड़ी का जो है बिल्कुल Symbol बदलकर चाबी को जो अपने हाथ में ले लिए हैं, अब क्या चाबी से राजभर का पहचान बन पाएगा या Omprakash Rajbhar जिस तरह से छड़ी सहारा बनी, दो बार विधायक हुए वो Omprakash Rajbhar, क्या वही छड़ी उनके तकदीर को बदल दी? आज पूरे, आ, यूपी के अगर देखा जाए तो उस, आ, मंत्री पद पे हैं, जहां तमाम जो है अगर देखा जाए तो उनको संघर्ष करके आज वो पद मिला, लेकिन आज उसी छड़ी को बदलने का जो उनका सोच रहा, कहीं ना कहीं चाबी अब उनको तकदीर का ताला खोलती है या तकदीर का ताला बंद करती है। फिलहाल ये भविष्य की बात है, फैसला आगे आएंगे। फिलहाल इस बात को लेकर चलते चलते महेंद्र राजभर जी से कहेंगे कि ये तकदीर का ताला OP Rajbhar का खोलने वाली चाबी है या बंद करने वाली है?
इंतजार कर लीजिएगा, सत्ताईस में बताएगा, समय बता देगा, हाँ हाँ।
समय बताएगा। चलिए, V NEWS INDIA पे खास ये तस्वीर है इस वक्त विमलेश कुमार के साथ।